आज मैं आपको क्लास वन का एसएसटी पढ़ाने जा रहा हूँ। बुक का नाम है social ethics, blue bird series की पेशकश है ये। क्लास वन आप लोग देख लीजिए। अब चल रहे हैं लेसन की तरफ। आपके लेसन का नाम है प्लांट्स अराउंड अस, हमारे चारों तरफ के पौधे। हमारे चारों तरफ के क्या पौधे। आप लोग ऊपर की तरफ देख रहे हैं, लिखा हुआ है when you go to a park or garden, जब आप किसी पार्क या बगीचे में जाते हैं, व्हाट डू यू सी, तो आप क्या देखते हैं? You see many kinds of plants, तो आप कई प्रकार के पौधे को देखते हैं। मेनी काइंड्स आपका मतलब होता है कई प्रकार के। सम प्लांट्स आर स्मॉल, कुछ पौधे छोटे होते हैं, and some are very big, कुछ और कुछ क्या होते हैं, बड़े होते हैं। The big and tall plants are called trees, बड़े और लंबे पौधे पेड़ कहलाते हैं। जैसे नीचे फिगर में दिया गया है बानियन, नीम और मैंगो। अब आगे चलते हैं। Some plants are smaller than trees, कुछ पौधे, कुछ वृक्ष, और यहाँ पर पौधे कहना उचित रहेगा। Some plants are smaller than trees, कुछ पौधे जो पेड़ों की अपेक्षा क्या होते हैं, बहुत छोटे होते हैं। दे आर कॉल्ड श्रब्स, उनको हम क्या बोलते हैं, झाड़ियाँ बोलते हैं। अब आगे चलते हैं। These are plants which are smaller than shrubs, देखो ये वही पौधे हैं जो झाड़ियों से क्या होते हैं, छोटे होते हैं। दे आर कॉल्ड हर्ब, तो हम इन्हें क्या बोलते हैं, तो वे लोग वे जड़ी बूटियाँ कहलाते हैं। जड़ी बूटियों में आपका मिंट है, पुदीना जिसको बोलते हो, ब्रिंजल है, स्पिनाच है। अब आगे चलते हैं। ऊपर लिखा हुआ है ट्रीज, ये लिखा है trees and plants are very useful. वृक्ष और पौधे बहुत ही लाभदायक होते हैं। प्लांट्स गिव्स अस फूड, पौधे हमें क्या देते हैं? एनर्जी देते हैं। प्लांट्स गिव्स अस फूड, पौधे हमें भोजन देते हैं। We get rice, wheat, vegetables and fruits from plants. हम पौधों से चावल, गेहूं, सब्जियां और फलों को प्राप्त करते हैं। We get cotton from cotton plants for making cloth. देखो, हम कपड़े बनाने के लिए कॉटन के पौधों का, कॉटन के पौधों से यानी कपास के पौधों से कॉटन को प्राप्त करते हैं। फिर से एक बार देख लो, हम कपड़े बनाने के लिए कपास के पौधों से कॉटन को प्राप्त करते हैं, यानी जिसको हम रुई बोलते हैं। Trees provide wood for making furniture, houses and boats. वृक्ष फर्नीचर बनाने के लिए, घर बनाने के लिए और बोट को बनाने के लिए हमें क्या देते हैं? लकड़ियाँ देते हैं। Plants keep the air fresh and cool. पौधे क्या करते हैं? ताज़ी हवा और ठंडी देते हैं, ठीक ना। यानी पौधे हवा को ताज़ी और ठंडी ठंड बनाए रखते हैं। They make the place look nice. वे किसी भी स्थान को बहुत ही सुंदर बनाते हैं। अब हम क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन एक एक करके मैं आपको दिखा दे रहा हूँ और आप एक एक करके उसको कॉपी कर लीजिएगा। चलिए ये देखिए, बस आपको नोटबुक पे कॉपी करना है। अब आगे चलते हैं। ऊपर ये लिखा हुआ है, इसको देखकर पहले कॉपी कर लीजिएगा। मैं आंसर दिखा दे रहा हूँ एक बार। फिर यहाँ है ये और फिर ये यहाँ पे है। हो गया। अब चलते हैं आंसर की तरफ। ये रहा आपका क्लास थर्ड का ये देखिए, फिर ये है, आप लोग कॉपी कर लीजिएगा। अब आगे चलते हैं, इसको देखिए, ये चलिए, फिर आगे चलिए। हम अब आगे की तरफ चलते हैं। देख लीजिए, गौर से देखिएगा और उसको कॉपी पे सही सही कॉपी कर लीजिएगा। Thanks for watching my channel.